ज्वाइन करिए Ugc net 2022 का नया बैच PAPER 1 के लिए LIFETIME VALIDITY के साथ, जिसमें आपको पे करना है एक बार, कोचिंग आपकी होगी हर बार। तो ये ऑफर वैलिड है ओनली थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। तो इसकी कॉस्ट है ओनली सोलह सौ पचास रुपये PAPER 1 के लिए, जिसमें आपको टेन यूनिट का वीडियो, उनका पीडीएफ नोट्स, उनका ऑनलाइन TEST SERIES, PYQ सब कुछ आपको मिलेगा। तो इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए, आपको अपना नाम लिखना है, साथ में आपको लिखना है PAPER 1 LIFETIME VALIDITY। नमस्कार, जय हिंद। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के एग्ज़ाम के बारे में कि कैसा क्वेश्चन हुआ था, कैसा क्वेश्चन पेपर आया था, कैसा एग्ज़ाम हुआ था। सो Morning Evening shift दोनों analysis करेंगे इसके बारे में। तो कंप्लीट analysis है, वीडियो को अंत तक देखते रहिए और इसका पीडीएफ पाने के लिए ज्वाइन करिए हमारा फ्री TELEGRAM CHANNEL, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, अगर आपको PAPER 1, PAPER 2 all subject, किसी भी सब्जेक्ट की अगर आपको ENGLISH HINDI MEDIUM में पीडीएफ नोट्स या होम डिलीवरी की रिक्वायरमेंट है तो आप हमें इस नंबर पर कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करते, कर सकते हैं। आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। और सब्सक्राइब करिए STUDY Bharat 2.0, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। यहाँ पे आपको PAPER 1, PAPER 2 UGC NET के लिए TEST SERIES की फ्री वीडियोस प्रोवाइड की जाएंगी। सो देखिए, सबसे पहले हम कंपैरिजन करते हैं Morning Evening shift का। सो टीचिंग एप्टीट्यूड में देखिए लर्निंग मेथड्स, टीचिंग स्टाइल स्वयं से क्वेश्चन था, और Evening में teaching method C B C S और ए आई सी टी सी से क्वेश्चन था। और रिसर्च एप्टीट्यूड में देखिए chi square test, research types, method से क्वेश्चन था, और देखिए इसमें भी काई स्क्वायर टेस्ट Evening में और रिसर्च मेथड स्टेप से था। ठीक है, कॉम्पिटिशन दोनों ही, अ, शिफ्ट में इजी लेवल ही था। Morning shift की बात करें, देखिए कम्युनिकेशन बैरियर्स और टाइप्स थे कम्युनिकेशन, अ, के यूनिट में, और Evening में भी देखिए यूनिट 4 कम्युनिकेशन में कम्युनिकेशन बैरियर्स और सीक्वेंस ऑफ कम्युनिकेशन था। यूनिट 5 में देखिए दोनों ही शिफ्ट में देखिए, अ, तकरीबन वही घूम फिर के टॉपिक आ रहे हैं, जैसे परसेंटेज, एवरेज, नंबर सीरीज में नंबर सीरीज, एवरेज और प्रॉफिट एंड लॉस। तो यूनिट नंबर 6 जो है वो उसमें देखिए पूर्ववत शेषवत, देखिए क्वेश्चन <clears throat> जो था वो स्टूडेंट कह रहे हैं कि आया था पूर्ववत शेषवत का, और लॉजिकल रीजनिंग में देखिए अनुमान, शेषवत और प्रमाण से क्वेश्चन था Evening में। सो, यहाँ पे अगर हम बात करें <clears throat> यूनिट 7 की, Morning Evening shift में मॉडरेट लेवल, मॉडरेट लेवल था, ना ज़्यादा आसान ना ज़्यादा मुश्किल। तो यूनिट नंबर 8 आईसीटी में देखिए Morning में यूआरएल, यूआरएल फॉर्मेट से, और Evening में सीसी, बीसी, मेल, कंप्यूटर और आईपी एड्रेस से। Unit number 9 people development environment, environment में देखिए जियोथर्मल एनर्जी, मिटिगेशन डिजास्टर और सी ओ टू एमिशन 2021 से था, और Evening shift में डिजास्टर और मिटिगेशन से था। तो हायर एजुकेशन में देखिए फर्स्ट यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी और ऑटोनॉमस और यूनिवर्सिटी सिचुएटेड। सो देखिए Morning shift की बात करें तो पहला क्वेश्चन हम बात करते हैं, what is a chi square test. देखिए सी एच आई को काई कहते हैं, काई स्क्वायर टेस्ट। सो देखिए एक chi square test is a statistical test used to compare observe result with the expected result. The purpose of the this test to is to determine if a difference between observed data and expected data is due to chance or it is to due relationship between the variable you are studying. अब देखिए काई स्क्वायर जो टेस्ट है वो क्या है। अब देखिए एक तरह का एक टेस्ट है, एक तरह का परीक्षण है जिसमें क्या है कि <clears throat> ये देखा जाता है कि डिफरेंस किया जाता है कि जो हम हमारे पास जो डाटा हम ऑब्जर्व कर रहे हैं वो और जो हमें डाटा एक्सपेक्टेड चाहिए वो, यानी कि जो हमारे पास डाटा है वो वाला और जो हमें चाहिए वो वाला, उनमें आपस में क्या है कंपैरिजन करके देखा जाता है, उनमें डिफरेंस करके देखा जाता है क्या वो बिल्कुल सही है, और उनमें रिलेशनशिप देखा जाता है वेरिएबल्स में। देखिए वेरिएबल्स हमेशा बदलते रहते हैं। मान लीजिए हमने किसी चीज़ के बारे में रिसर्च करनी है, लेकिन जो हमारे पास डाटा है, जो हमने डाटा ऑब्जर्व किया है, इकट्ठा किया है, और जो हमें चाहिए क्या वो उसमें डिफरेंस देखेंगे कि क्या डिफरेंस तो नहीं है। अगर ज़मीन आसमान का डिफरेंस होगा तो हमारी रिसर्च जो है वो गलत हो जाएगी। अगर डिफरेंस इतना नहीं है वो उसमें चल जाएगी। और वेरिएबल्स को इसमें रिलेशनशिप देखना है कि क्या वेरिएबल्स का रिलेशन है उसके अंदर, तो तभी हमारे जो रिसर्च है वो पॉसिबल हो पाती है। तो यह है chi square test. So next देखिए फुल फॉर्म ऑफ यूआरएल यानी कि यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर इसकी फुल फॉर्म है। So source of geothermal energy, geothermal energy का सोर्स क्या है? देखिए magma heats nearby rocks and underground aquifers. Hot waters can be release through geyser hot spring. अब देखिए जियोथर्मल एनर्जी क्या है, ठीक है। अब देखिए थर्मल प्लांट जब आपने नाम सुना होगा वहाँ पे क्या है, बिजली बनती है। जियोथर्मल का क्या है कि जियो यानी कि जो हमारी धरती है, ठीक है, उसकी एनर्जी, ठीक है। अब देखिए जो मैग्मा है, मैग्मा क्या है, मान लीजिए कि जो आ, होता है ना मैग्मा क्या होता है, देखिए जैसे वो ज्वालामुखी फटता है, तो जैसे ज्वालामुखी फट गई यहाँ से, तो जो यहाँ से लावा बाहर आता है, यहाँ पे जम जाता है, तो उसे बोलते हैं मैग्मा, ठीक है। सो देखिए magma heats nearby rocks. अब देखिए जैसे मान लीजिए ज्वालामुखी यहाँ से निकला, वॉल्केनो निकला, यहाँ पे जम गया, तो इसकी हीट से क्या है कि जो रॉक्स है जो चट्टाने हैं जो इसका अंडरग्राउंड है वो क्या है, वो गर्म हो जाता है बहुत ज़्यादा। Hot water can be release through geyser. अब देखिए जो इससे गर्म पानी निकलने लग जाता है। Hot springs, steam vents, under water hypo hydrothermal vents and mud pots, they these are all source of geothermal energy. यानी कि देखिए जो मैग्मा के कारण जो हीट आती है उसके कारण जो कुछ होता है वो होती है geothermal energy. Their heat can be captured and use directly for heat और their steam can be use for generate electricity. अब देखिए जब भी इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है तो उसमें क्या है, जो इसकी हीट है उसे डायरेक्टली जो है वो यूज़ कर सकते हैं और इसे क्या है इलेक्ट्रिसिटी बनाई जा सकती है, ठीक है, वो चीज़। सो देखिए what is non structural measures in disaster management. अब देखिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट जो है उसमें नॉन स्ट्रक्चरल मेजर क्या है। अब देखिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट में होता क्या है, देखिए जैसे हमें पता है कि अर्थक्वेक आएगा, बाढ़ आएगी, है ना, ये सारी चीज़ आएंगी, तो उसे पहले ही ध्यान में रखते हुए उसका बचाव करना, ठीक है, वो चीज़। सो देखिए जैसे एमरजेंसी जब होती है, है ना, मान लीजिए अर्थक्वेक आ गया तो उसमें एमरजेंसी जो होती है उसे क्या है पहले ही मिटिगेट करना है, पहले बचाव करना है। जैसे non structural mitigation in emergency management involve what people can do a personal level that is not structurally और physically evident as a protected defence such as a surge wall और storm shelter. Non structural mitigation general would involve things such as having flood insurance. अब देखिए नॉन स्ट्रक्चरल मिटिगेशन क्या है कि जब भी कोई चीज़ <clears throat> होती है, जैसे मान लीजिए कि आ, कुछ अर्थक्वेक आ गया या कुछ जैसे बाढ़ आ गई कहीं पे, है ना, तो फ्लड आ गया, तो ये चीज़ें इसको रोकने के लिए जो लोग अपने पर्सनल लेवल पे करते हैं, या तो कोई दीवार बना देते हैं या कुछ ऐसा करते हैं कि जिससे उस चीज़ को रोका जा सके, ठीक है, तो उसे बोलते हैं नॉन स्ट्रक्चरल मिटिगेशन। यानी कि देखिए एक तो होता है ना स्ट्रक्चर बना दिया, यहाँ पे हमने देखिए पता है यहाँ से बाढ़ आती है, यहाँ पे हमने दीवार बना दी, है ना। <clears throat> एक होती है नॉन स्ट्रक्चरल जिसका कोई स्ट्रक्चर नहीं है, पानी को रोकना है आप कुछ भी कर सकते हैं, बस आपको वो चीज़ को रोकना है। यानी कि नॉन स्ट्रक्चर का क्या हुआ कि जिसका कोई स्ट्रक्चर नहीं है, लोग मुसीबत के टाइम पे जैसे होता है ना अपने आप जो कर रहे हैं, जैसे यहाँ से पानी आ रहा है, है ना, तो जैसे मान लीजिए कि <clears throat> आप कहीं पे जा रहे हैं, कहीं बारिश हो रही है फॉर एग्जांपल, तो आप फटाफट से वो चीज़ ढूंढते हैं एकदम से जहाँ पे आप बारिश से बच सके, ठीक है, तो वो होती है नॉन स्ट्रक्चर। यानी कि जब मान लीजिए बाढ़ आ गई या कुछ हो गया तो लोगों द्वारा कुछ खुद से एफर्ट किए जाते हैं टेम्परेरी तौर पे, वो होते हैं नॉन स्ट्रक्चरल मेजर।
तो अब हम बात करते हैं Evening shift के बारे में। देखिए C O two emission by country 2021। अब देखिए यहाँ पूछा था कि जो सबसे ज़्यादा सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन कौन सी कौन सी कंट्री करती है 2021 में, तो नंबर वन पे है चाइना, ठीक है। तो दस देशों का नाम है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमारा इंडिया तीसरे नंबर पे है। <clears throat> What is the 2030 target for the G H G reduction, green house gases reduction का, ठीक है, तो है फोर्टी, फोर्टी परसेंट, यानी कि ग्रीन हाउस गैसेस का रिडक्शन जो कम करना है 2030 तक टारगेट है फोर्टी परसेंट का। So synchronize and asynchronize memory क्या है? देखिए सिंक्रोनाइज क्या है, happens at the same time, और ए सिंक्रोनाइज है does not happen at the same times, ठीक है, वो है मेमोरी। सो सी बी सी एस क्या है, इसकी फुल फॉर्म है choice based credit system. So ये क्या है, ये एक educational model that offer students to option for courses and subject of their choice, core elective courses open और global elective and skill based course. <clears throat> देखिए होता क्या है कि जब मान लीजिए कि सी बी सी एस क्या है, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, जब मान लीजिए स्टूडेंट को एक ऑफर दिया जाता है कि जो वो कोई कोर्स कर रहा है लेकिन अगर कुछ वो दूसरा कोर्स साथ में करना चाहता है, है ना, कोई सब्जेक्ट पसंद साथ में पढ़ना चाहता है, तो वो चॉइस कर सकता है उसमें, ठीक है, वो चीज़। सो, ये थी वीडियो ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर की। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है लाइक करिए, शेयर करिए। फ्री पीडीएफ के लिए ज्वाइन करिए TELEGRAM CHANNEL जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। So take care.